हेलो ब्यूटीफुल सोल्स, नमस्कार, प्रणाम। आप सभी डिवाइन सोल्स का तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत है। वो कौन सी फ्रीक्वेंसी है, आवृत्ति है जिस पे तुरंत ही पहुंच के आपकी लाइफ में ट्विन फ्लेम रीयूनियन हो जाता है। ट्विन फ्लेम फ्रीक्वेंसीज पे आज हम बात करने वाले हैं कि ट्विन फ्लेम फ्रीक्वेंसीज कितनी होती हैं और यहाँ पे दो सोल्स इमर्ज हो जाती हैं और अपने शिव और शक्ति स्वरूप को पूर्णतः जान लेती हैं। आध्यात्मिक ग्रोथ हो, भौतिक उन्नति हो या फिर आध्यात्मिक उन्नति हो, इन सभी में एक संतुलन स्थापित कर पाती हैं। आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन अवश्य क्लिक कर लें।
सो दोस्त
दोस्तों, ट्विन फ्लेम की जर्नी ऐसे फ्लैक्चुएशंस में चलती है, जैसे आपने एनालॉग सिग्नल्स देखे हैं, जिसमें एनालॉग सिग्नल कैसे होते हैं, ऊपर नीचे वेव के फॉर्म में चलते हैं। और सम टाइम अगर डिजिटल सिग्नल देखते हैं, डिजिटल सिग्नल कैसे होते हैं, सीधे जाते हैं, सीधे आते हैं, फिर सीधे जाते हैं, फिर सीधे आते हैं, ऐसे लाइक रोबोटिक के जैसे। Life is a analytical signal. Analytical जो सिग्नल होते हैं वो लाइक वेव की जैसे चलते हैं, जहाँ पर आपकी ट्विन फ्लेम जर्नी में कभी सेपरेशन आएगा, कभी रियूनियन होगा। और ये एक ही बर्थ में सब कुछ नहीं हो जाता, किसी टाइम जोन में, किसी जन्म में आपका ट्विन फ्लेम सेपरेशन होता रहेगा और पूरी लाइफ एक पर्टिकुलर चीज को लेकर आप काम करते रहेंगे। वहीं दूसरे जन्म में आपका पूरे जीवन परमानेंट रियूनियन होके रहता है, आपकी मैरिज भी होती है, आपकी संतान भी होती है, लेकिन वहां पर आपका उद्देश्य पूरा नहीं होता, फिर नेक्स्ट टाइम पे आप फिर सेपरेट हो जाते हैं, क्योंकि ये पैरेलल ऑर्डर में चलता है। आप हर जन्म में रियूनियन नहीं होता है, उसके लिए आपको ट्विन फ्लेम वाइब्रेशंस पे आना जरूरी है। ट्विन फ्लेम की वाइब्रेशंस कहीं ना कहीं 5 से 600 के बीच होती हैं। आपको हार्ट चक्र की फ्रीक्वेंसीज को क्रॉस करना पड़ेगा। मैंने आपको एक चार्ट दिखाया हुआ है और चार्ट में मैंने लॉ ऑफ कॉन्शियसनेस के विषय में बताया है कि कॉन्शियसनेस का कैसा लॉ है। जीरो फ्रीक्वेंसीज, उससे ऊपर 20, 30, 40। अब यहाँ पर तो डिजायर, फेयर और गिल्ट की फ्रीक्वेंसी रहती है। 40 से ऊपर बढ़ेंगे 50, 60, 70, ये धीरे धीरे करेज डेवलप, 200 पे करेज डेवलप हो गया। उसी अनुसार आप धीरे धीरे जब हायर फ्रीक्वेंसी पे आते 300, 400 और ऐसे करते करते अब अनकंडीशनल लव की तरफ जाते हैं, एक्सेप्टेंस की तरफ जाते हैं, फॉरगिवनेस की तरफ जाते हैं और अंततः आप एनलाइटमेंट की तरफ जाते हैं। तो ये जर्नी आपको अनकंडीशनल लव पे ले जाने के लिए है। इस लाइफ टाइम में अपनी लाइफ में आप लव ला सके, ट्रू वैल्यू ऑफ लव समझ सके, इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है प्रोटेक्शन करना। इसमें बहुत सारे ऐसे क्रिस्टल्स हैं जिसमें आप हेल्प कर सकते हैं अपनी प्रोटेक्शन के लिए। अगर आप इन क्रिस्टल्स का यूज़ करते हैं, जैसे पायराइट हो गया और आपका ब्लैक टर्मिनल हो गया, तो आप जब ऐसे इस्तेमाल करते हैं क्रिस्टल तो आपको प्रोटेक्शन मिलता है। जो भी लाइट वर्कर है, हीलर है, फर्स्ट चीज़ जो आपको करनी है, आपके इस जर्नी का प्रोटेक्शन करना है।
आप कभी भी अपने रिलेशन के बारे में ऐसे पब्लिकली बताते ना रहें या अपने आप को प्रोटेक्शन रखें। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, कोई मुझसे क्वेश्चन कर रहा था कि ट्विन फ्लेम जर्नी को मैनिफेस्ट किया जा सकता है, दोस्तों इसका जवाब है नहीं, लेकिन हाँ अपनी लाइफ में अपने काउंटर पार्ट को ज़रूर लाया जा सकता है। इसके लिए आप स्वयं नहीं कर सकते, लेकिन एक तरीका है जिससे आप मैनिफेस्टेशन कर सकते हैं। वो तरीका है आप स्वयं पे ही ध्यान दीजिए। कुछ लोग ट्विन फ्लेम मैनिफेस्टेशन करते हैं, मैं ऑलरेडी जानता हूं, और वो लोग बताते भी हैं सर ऐसा मैं कर रहा हूं मैनिफेस्टेशन, मैं करने देता हूं, समटाइम लिंक कम, समटाइम मैं रोकता भी हूं, बिकॉज मैनिफेस्टेशन में आपको डिज़ायर क्रिएट होगी और डिज़ायर की फ्रीक्वेंसीज लोअर होती है, और ट्विन फ्लेम को आप डिज़ायर के थ्रू कभी भी नहीं पा सकते। इसके लिए आपको एक और केवल एक काम करना होता है, वह खुद पे बहुत पूर्णतया काम करना होता है। आपका भौतिक शरीर के प्रति एकदम सम्यक विचार होना चाहिए, ना आपको सेक्सुअलिटी के प्रति कोई घृणा होनी चाहिए, ना ही अत्यधिक लगाव होना चाहिए, उसके प्रति सम्यकता होनी चाहिए। दूसरा है मन के प्रति आपकी सम्यकता होनी चाहिए, जैसे अपने आप को एक्सप्रेस करना, अपने आप को समझना और अपनी बात को अंडरस्टैंड कर पाना और दूसरे की बात को एग्जैक्टली वैसे ही लेना जैसे दूसरा कह रहा है। इससे आपका मनोवृत्तियों में बहुत ज़्यादा संतुलन आता है और बैलेंस आता है। तीसरा है आपके आत्मीय लेवल पे, जो आप कहीं ना कहीं अपने लाइफ में जब स्पिरिचुअल पार्टनर से मिलते हैं तब आपके लाइफ में वो पार्टनर आपको स्पिरिचुअली बैलेंस लेके आता है। कई लोग अपने स्पिरिचुअल पार्टनर को ही ट्विन फ्लेम समझते हैं, समटाइम ऐसा भी हैपनिंग होता है, लेकिन वहाँ पर सभी क्षेत्रों में सभी पॉइंट्स को लेकर वो पर्सन की एनर्जी आपसे मैच होनी चाहिए। इसके लिए सबसे पहला काम जो आपको करना है, इसके लिए मैं ट्विन फ्लेम मेडिटेशन भी करा रहा हूँ, उसमें काफ़ी सारे लोगों को इंप्रूवमेंट आ रहा है। और इस तरीके से आप ऐसे मेडिटेशन कर सकते हैं जिसमें आपका हार्ट चक्रा, आपकी हार्ट की एनर्जी ओपन हो। अगर वहाँ पे किसी तरह का दर्द है, वाइब्रेशंस है, सेंसेशंस है, हैवीनेस है, इसका मतलब वहाँ ब्लॉकेज है, शत प्रतिशत है। उसको दूर करने के लिए बहुत सारे DMDF बैलेंसिंग है, शिव शक्ति मंत्रा है, अर्धनारीश्वर मंत्रा है और चैंटिंग्स हैं, जिसको करके आप अपने आप की बेहद अच्छे से हीलिंग कर सकते हो और अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ये इसकी बेसिक रेमेडीज़ हैं जिसको आपको ज़रूर करना चाहिए। दूसरा, क्या फ्रीक्वेंसी हो सकती है और उसको हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं अपने बॉडी में। सबसे पहले अगर आपको जानना है कि आपकी फ्रीक्वेंसी क्या है, तो इसके लिए आपको पहले तो समझना है ये चार्ट को कि आपकी फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशन क्या, आपकी कॉन्शियसनेस कहाँ पे सस्टेन करती है, कहाँ पे है आपकी इस समय की कॉन्शियसनेस, वो कैसे निकालते हैं, उसके लिए एक फॉर्मूला है। आप एक टाइम टेबल बनाइए जिसमें आप एक पेपर पे अच्छे से लिखिए कि सुबह आप सात से आठ के बीच आप कहाँ पे थे और आपके इमोशंस कैसे थे, और आठ से नौ के बीच आप क्या कर रहे थे, आपके कहाँ पे थे, आपके इमोशंस में सबसे मैक्सिमम बड़ा थॉट आप में कौन सा था। जैसे आप ज़्यादा फील कर रहे थे, गर्व महसूस, प्राइड महसूस कर रहे थे, एक्सेप्टेंस का भाव था या प्यार की फीलिंग आप फील कर रहे थे। नेक्स्ट एक घंटे इस तरह से आपको टाइम टेबल एक बनाना पड़ेगा जो आपकी ट्वेंटी फोर आवर का हो। उस टाइम टेबल में कैलकुलेट करिए ज़्यादातर फ्रिक्वेंसीज आपकी क्या रहती हैं, भावना क्या रहती है, उस भावना के सामने कौन सा नंबर लिखा हुआ है वही आपकी फ्रीक्वेंसी होती है। उसी माइंडसेट में आप ज़्यादातर भाव में रहते हैं, वही आपके लाइफ में मैनिफेस्ट होगा जिस भाव में आप रहते हैं। बुद्ध कहते हैं ना कि जैसा हम विचार करते हैं फलित होने में भले समय लगे, लेकिन जैसा हम महसूस करते हैं वो तुरंत फलित होता है। इस वजह से महसूस करना, आपकी भावनाएं बहुत महत्वपूर्ण है। और ट्विन फ्लेम जर्नी में हमको भावना को ही ठीक करना पड़ता है, अपने हार्ट को ही ओपन करना पड़ता है, अपने फीलिंग्स को ही हील करना पड़ता है। इसी वजह से ये जर्नी डिफिकल्ट हो जाती है, क्योंकि हम थॉट के लेवल पे जब हीलर्स कुछ बता रहे होते हैं तो उनकी बातों को अंडरस्टैंड कर लेते हैं, लेकिन वहीं हम भावनाओं को ठीक करने के लिए कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि उस हम कुछ भी चीज़ सुन ले, कोई चीज़ समझ ले, जान ले, वो आपके सिर्फ थॉट के लेवल पे रहता है, भावनाओं में टस मात्र भी अंतर नहीं आता है, बिल्कुल अंतर नहीं आता है। इसी वजह से ट्विन फ्लेम जर्नी में बार बार सेपरेशन और ये फ्लैक्चुएशन जो चल रहा है ना वेव की तरह, वो चलता रहता है। जिस दिन आप समझ जाते हैं तो आपका जो ये लाइफ है ना एकदम डिजिटल हो जाती है, एकदम स्मूथ हो जाती है और ट्विन फ्लेम की जर्नी भी बहुत स्मूथ हो जाती है। सो होप आपको ये एक्सप्लेनेशन समझ में आया हो और इसका आप प्रयोग करिए और आपने हार्ट चक्र को ओपन करिए। इसके लिए आपको बहुत डिफरेंट मेडिटेशन कराने गए हैं। अगर आप ट्विन फ्लेम मेडिटेशन या फिर लाइव मेडिटेशन प्लेलिस्ट पे देखेंगे तो हार्ट चक्र मेडिटेशन आपको ऑलरेडी दिए गए हैं, वो करिए। और बहुत जल्द एक और मेडिटेशन आ रहा है जो आपके हार्ट चक्र को ओपन करने के लिए है, उसके लिए आप नीचे टेलीग्राम में भी ज्वाइन हो जाइए और आप दूसरे जो चैनल्स हैं वहाँ पर भी नीचे ज्वाइन हो जाइए, उसमें भी आपको मेडिटेशन कराए जाएंगे। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। नमस्कार दोस्तों।